पूरा मामला प्रात्मिक विध्याले शमशेर गंज का है। इस विध्याले के साथ 40 भीगा खेद जुड़ा हुआ है। जिससे करीब एक लाग रुपए हर साल आते हैं। गाउं के लोगों का कहना है कि इस रुपए को आचाराम प्रधाना अध्यापक और न्याय पंचायत प जब इस विध्याले में पुषपा देवी ने जो की शिक्षा मंतरी के पद पर कारे कर रही हैं हिसाब मांगा तो उनके साथ मार पीट कर बदसलू की के अलावा उन्हें जाती सूचक गालियां भी दी गई। कई बार विभागे अधिकारियों से लिखित वो मौकिक शिकायत की गई। मगर किसी भी अधिकारी ने नहीं सुनी। इसके बाद प्रदीब कुमार जलाधिकारी को लिखित पत्र देकर शिकायत की गई। तब प्रशासन हरकत में आया और कारवाही करने का आश्वासन दिय वहीं दूसरी और विर्जेश कुमार ने बताया कि ये गवन हमारे पूर प्रधाना ध्यापक आशाराम पांडे ने किया है इसमें हमारा कोई दोश नहीं है सोचने वाली बात है कि शिक्षा का मंदिर कहे जाने वाले विध्यालों के प्रधाना अध्यापक की अगर ऐसी वारदातों को अंजाम देंगे तो बच्चों पर इसका क्या आसर पड़ेगा